एक्सरसाइज 3.1 का जो क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन में बोला गया है the coach of a cricket team buys three bats and six balls for thirty nine hundred rupees. एक क्रिकेट की कोच हैं, वो तीन बैट और सिक्स बॉल जो है थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ की खरीदती हैं। लेटर बाद में she buys another bat and three more ball of the same kind for thirteen hundred rupees. और बाद में जो है वो एक बैट और तीन बॉल उसी तरह की थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ की खरीदती हैं। Represent this situation algebraically and geometrically. तो हमें इस सिचुएशन को जो है एल्जेब्रिकली भी रिप्रेजेंट करना है, ज्योमेट्रिकली भी रिप्रेजेंट करना है। तो एल्जेब्रिकली जो है रिप्रेजेंटेशन क्या होता है? एल्जेब्रिकली रिप्रेजेंटेशन वो होता है कि जब हम किसी भी सिचुएशन को इक्वेशन की फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। तो पहले तो हम सबसे पहले हमें इसे इक्वेशन की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद हमें इसका ग्राफ बनाना पड़ेगा। जो ग्राफ बनाते हैं हम उसी को हम ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले जिन दो चीज़ों के बारे में बात चल रही है, एक तो बैट के बारे में बात चल रही है और एक बॉल के बारे में बात चल रही है, तो दोनों की हम क्या कर लेंगे, कॉस्ट को लेट कर लेंगे। Let the cost of one bat is equal to x rupees, यानी जो एक्स एक बैट है वो एक्स रुपीज़ का है। Let the cost of one ball equal to y rupees, ठीक है। अब देखिए हम बनाएंगे फर्स्ट इक्वेशन। अब कैसे बनेगी फर्स्ट इक्वेशन, हमसे क्वेश्चन में बोला गया था a coach of a cricket team buys three bats and six balls for thirty nine hundred rupees, यानी जो है तीन बैट और सिक्स बॉल की जो कॉस्ट है टोटल वो थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ है। अब जब एक बैट जो है एक्स रुपीज़ का है तो थ्री बैट कितने के होंगे, थ्री एक्स रुपीज़ के, ठीक है, प्लस और जब एक बॉल जो है वाई रुपीज़ की हो तो सिक्स बॉल कितने की होंगी, six y rupees is equal to कितना आ जाएगा, ये टोटल मिलाकर कितने की मिलती हैं, थर्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। अब अगर आप इसको डिवाइड करना चाहें थ्री से तो ये डिवाइड हो सकता है, तो इसको डिवाइड कर लें आप। तो डिवाइडिंग बाय थ्री जब इसको करेंगे तो ये कितना आ जाएगा यहाँ पर एक्स और प्लस ये थ्री टू ज़ा सिक्स यानी कि टू वाई और इक्वल टू ये आ जाएगा आपके पास थर्टीन हंड्रेड। इक्वेशन आपके पास फर्स्ट जो है तैयार हो चुकी है, ठीक है। इसी तरीके से अब आप सेकंड इक्वेशन बनाएंगे। बाद में बोला गया था कि another bat and three more balls of the same kind for thirteen hundred rupees, यानी तो एक बैट कितने का है, एक्स रुपीज़ का, और जब एक बॉल वाई रुपीज़ की तो थ्री बॉल कितने की होंगी, थ्री वाई की, और इन दोनों को मिलाकर के कितने पैसे बैठते हैं, three hundred rupees, thirteen hundred rupees, ठीक है। ये आपके पास इक्वेशन टू आ जाएगी। अब देखिए ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले आप पहली इक्वेशन को ले लिया करें और पहली इक्वेशन को लेने के बाद उस इक्वेशन के दो सॉल्यूशन निकाला करें, ठीक है। अब जब दो सॉल्यूशन हम निकालते हैं तो आप क्या करा करते हैं कि पहले एक्स की वैल्यू कुछ पुट करते हैं यहाँ पर, तो put x is equal to put x is equal to कितना रख लें यहाँ पर, हंड्रेड रख लें। अब आप क्या करें, जहाँ पर एक्स है वहाँ पर कितना रखेंगे आप, हंड्रेड रखेंगे। जब हंड्रेड रखा आपने तो हंड्रेड प्लस टू वाई और इक्वल टू कितना आ जाएगा आपके पास थर्टीन हंड्रेड। जब टू वाई की वैल्यू निकालेंगे तो ये थर्टीन हंड्रेड इधर आ जाएगा और माइनस के हंड्रेड हो जाएंगे, तो टू वाई की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व हंड्रेड और वाई की वैल्यू जब आ जाएगी यहाँ पर ट्वेल्व हंड्रेड और अपॉन में टू आ जाएगा, ये सिक्स हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई आप यहाँ पर सिक्स हंड्रेड। अब आप क्या करेंगे, पुट कर लेंगे, put x is equal to three hundred put कर सकते हैं यहाँ पर। तो अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर जब x की जगह थ्री हंड्रेड पुट करेंगे तो three hundred plus two y और इक्वल टू कितना आ जाएगा थर्टीन हंड्रेड, और टू वाई की जब वैल्यू निकालेंगे तो three thirteen hundred minus three hundred, तो टू वाई और इक्वल टू ये कितना आ जाएगा आपके पास वन थाउजेंड, और वाई की जब वैल्यू निकालेंगे तो कितना आ जाएगा वन थाउजेंड अपॉन टू, और ये कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास फाइव हंड्रेड। अब आप क्या करेंगे, टेबल फॉर इक्वेशन फर्स्ट ले लेंगे, तो टेबल फॉर इक्वेशन फर्स्ट, जब इक्वेशन फर्स्ट के लिए आप यहाँ पर टेबल लेंगे तो आप यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं एक्स और यहाँ पर लिख लेते हैं वाई। अब आप ये देखते हैं एक्स की वैल्यू आपने हंड्रेड मानी थी तो वाई की वैल्यू कितनी आई थी सिक्स हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू जब हंड्रेड मानी थी तो इसकी वैल्यू कितनी आई थी सिक्स हंड्रेड, और जब एक्स की वैल्यू आपने थ्री हंड्रेड मानी थी तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई थी आपके पास फाइव हंड्रेड। तो आपके पास दो पॉइंट आ जाएंगे, एक तो आ जाएगा हंड्रेड कॉमा सिक्स हंड्रेड और एक आ जाएगा three hundred comma five hundred, ठीक है। अब देखिए बहुत से स्टूडेंट्स को ये कन्फ्यूज़न रहता है कि यहाँ पर एक्स की वैल्यू हंड्रेड क्यों ली गई है और टू हंड्रेड या थ्री हंड्रेड क्यों ली गई है, यहाँ पर वन टू थ्री क्यों नहीं ली गई। तो आप एक बात हमेशा ध्यान रखें, जब भी इक्वेशन में आप कोई ऐसा नंबर देखें जो हंड्रेड का मल्टीपल हो, हंड्रेड का मल्टीपल का मतलब है जिसकी हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके जो नंबर बनता हो, जैसे थर्टीन हंड्रेड है, थर्टीन हंड्रेड जो है किस तरह से बना होगा, थर्टीन की मल्टीप्लाई जब हंड्रेड से हुई होगी तभी तो थर्टीन हंड्रेड बना होगा। तो इसीलिए जब भी ऐसा होगा कि किसी क्वेश्चन के अंदर अगर किसी इक्वेशन के अंदर अगर जो है इक्वेशन में हंड्रेड का मल्टीपल मौजूद है तो आप क्या करें, एक्स की जो वैल्यू रखें आप फिर वो हंड्रेड के मल्टीपल की फॉर्म में ही रखें, ठीक है। जैसे एक्स की वैल्यू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड या सेवन हंड्रेड या एट हंड्रेड कुछ भी रख सकते हैं, ठीक है। और इसी तरीके से कभी-कभी अगर आप देखें कि इक्वेशन में अगर टेन का मल्टीपल मौजूद है, यानी कि सेवेंटी हो, एट्टी हो, तो आप फिर जो है एक्स या एक्स की वैल्यू आप जो है वो टेन के मल्टीपल की फॉर्म में रखें, यानी कि तीस रख दें, चालीस रख दें या पचास रख दें, इस तरीके से जो है वहाँ पर वैल्यू रख सकते हैं। और जब जो है जब सिंपल होते हैं, मतलब छोटे-छोटे नंबर होते हैं, तो वहाँ पे एक दो वन टू थ्री रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अब आप क्या करेंगे, अब आप इक्वेशन टू के लिए काम करेंगे। अब देखिए हमारे पास जो है इक्वेशन टू है x plus three y equal to thirteen hundred. तो अब यहाँ पर आप एक्स की जगह क्या रख दें, कुछ भी रख सकते हैं। तो एक्स की जगह यहाँ पर फिर से मैं पुट कर रहा हूँ, पुट एक्स की जगह कितना रखेंगे हंड्रेड। जब हंड्रेड रखेंगे तो यहाँ पर हंड्रेड और प्लस कितना आ जाएगा three y equal to thirteen hundred. तो थ्री वाई की जब वैल्यू निकालेंगे तो थर्टीन हंड्रेड माइनस कितना आ जाएगा हंड्रेड, और थ्री वाई और इक्वल टू आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड। तो वाई की जब वैल्यू निकालेंगे तो ट्वेल्व हंड्रेड और अपॉन में थ्री आ जाएगा ये फोर हंड्रेड आ जाएगा। तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास? फोर हंड्रेड अब आप पुट कर लें, put x is equal to, अब यहाँ पे आप फोर हंड्रेड रख सकते हैं। जब x की वैल्यू फोर हंड्रेड यहाँ पर रखेंगे तो आप x की जगह फोर हंड्रेड रखें और प्लस में थ्री वाई और इक्वल टू कितना आ जाएगा? थर्टीन हंड्रेड तो जब थ्री वाई की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो थर्टीन हंड्रेड और माइनस फोर हंड्रेड हो जाएगा और थ्री वाई और इक्वल टू कितना आ जाएगा? नाइन हंड्रेड ठीक है तो वाई की वैल्यू जब आप यहाँ पर रखेंगे तो नाइन हंड्रेड अपॉन में थ्री आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा कटने के बाद थ्री हंड्रेड आ जाएगा। अब आप क्या करेंगे, टेबल कर लेंगे। तो टेबल फॉर इक्वेशन टू, अब जब टेबल में रखेंगे इसकी वैल्यू तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स और यहाँ पर आ जाएगा वाई। ठीक है, तो जब आपने एक्स की वैल्यू हंड्रेड रखी थी तो वाई की वैल्यू कितनी आई थी? फोर हंड्रेड। तो हंड्रेड और यहाँ पर कितना आ जाएगा? फोर हंड्रेड। और जब आपने एक्स की वैल्यू फोर हंड्रेड रखी थी तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई थी यहाँ पर? थ्री हंड्रेड। तो आपके पास दो पॉइंट यहाँ से आ जाएंगे, हंड्रेड और फोर हंड्रेड, और एक दूसरा पॉइंट आ जाएगा four hundred comma three hundred. ठीक है, अब आप इसका जो है ग्राफ पर रिप्रेजेंटेशन करेंगे। अब देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो टेबल फॉर इक्वेशन फर्स्ट है उसके जो पॉइंट आए हैं उनको इस ग्राफ पर रिप्रेजेंट करेंगे। तो रिप्रेजेंट करने के लिए पहले हमने एक्स एक्सिस ले ली और फिर उसके बाद वाई एक्सिस ले ली। अब एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस लेने के बाद यहाँ पर जो नंबर चल रहे हैं वो हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड की फॉर्म में चल रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पास पॉइंट हैं वो हंड्रेड के मल्टीपल की फॉर्म में ही है। ठीक है, तो अब सबसे पहला काम आप क्या करेंगे, सबसे पहले इसके पॉइंट देखेंगे। अब देखिए पहला वाला क्या होता है, पहला वाला होता है आपके पास एक्स, और एक्स जो है वो किस चीज़ का है, प्लस का हंड्रेड है। तो जब प्लस का है तो किधर को चलेंगे, इधर को चलेंगे, तो यहाँ पर रहेंगे। अब दूसरा वाला जो इसका जो कोऑर्डिनेट था वो कितना था, सिक्स हंड्रेड। अब दूसरा वाला क्या होता है, वाई, और वाई क्या है हमारे पास सिक्स हंड्रेड, और वही प्लस का। जब प्लस का है तो यहाँ से कहाँ को चलेंगे, ऊपर को चलेंगे, तो कहाँ तक आ जाएंगे, ये यहाँ तक आ जाएंगे। एक पॉइंट हमारे पास मिल चुका है हमें। जो दूसरा पॉइंट था वो क्या था, थ्री हंड्रेड और फाइव हंड्रेड। तो पहला वाला क्या होता है, एक्स, एक्स क्या है, प्लस का थ्री हंड्रेड, और जब प्लस का है तो कहाँ को चलेंगे, इधर को चलेंगे, तो यहाँ पर थ्री हंड्रेड पे पहुँच जाएंगे। और दूसरा वाला जो है फाइव हंड्रेड, और दूसरा वाला होता है वाई, वाई प्लस का फाइव हंड्रेड है, तो जब प्लस का होगा तो ऊपर को चलेंगे, अगर माइनस का होता तो नीचे को चलते। तो प्लस का है तो कहाँ पर आ जाएंगे आप, यहाँ पर। तो यहाँ से फाइव हंड्रेड के सामने एक पॉइंट हमारे पास ये आ चुका है। ठीक है, अब इक्वेशन जो फर्स्ट थी उसके लिए दोनों पॉइंट आ चुके हैं। अब इक्वेशन टू के लिए जो पॉइंट है उनको भी रिप्रेजेंट करेंगे। अब देखिए इक्वेशन टू के जो पॉइंट्स हैं उनको रिप्रेजेंट कर लेते हैं। तो जो पहला पॉइंट है इक्वेशन टू के लिए वो कितना है, हंड्रेड और फोर हंड्रेड। तो पहला वाला जो होता है वो एक्स होता है, और एक्स क्या है, प्लस का हंड्रेड। जब प्लस का एक्स है तो किधर को चलेंगे आप, इधर को, तो यहाँ पर पहुँचेंगे। उसके बाद जो दूसरा वाला होता है वो क्या होता है, वाई, और वाई क्या है, प्लस का फोर हंड्रेड। तो जब प्लस का होगा तो ऊपर को चलेंगे, माइनस का होता तो नीचे को चलते, तो फोर हंड्रेड तो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, तो ये पहला पॉइंट आ गया। इसी तरीके से जो दूसरा पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है फोर हंड्रेड और थ्री हंड्रेड। तो पहला वाला क्या होता है, एक्स, एक्स क्या है, प्लस का फोर हंड्रेड। तो प्लस का है तो कहाँ पर चलेंगे, इधर को चलेंगे। और दूसरा वाला क्या है, थ्री हंड्रेड, ये भी प्लस का है और ये प्लस का वाई है, तो प्लस का अगर होता है वाई तो ऊपर को चलते हैं, तो ये कहाँ आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, अब इन दूसरी जो इक्वेशन थी उसके लिए भी हमने जो पॉइंट थे उनको जो है बना लिया है। अब बस हम लाइन खींचेंगे यहाँ पर। अब देखिए जब लाइन खींचेंगे तो जो पहली इक्वेशन के लिए जो लाइन है वो को इन दोनों पॉइंट से जो है खींची जाएगी। तो जब इन दोनों पॉइंट से आप खींचेंगे लाइन को तो आप इस तरीके से खींच देंगे इसको।
और जो दूसरी वाली जो इक्वेशन थी उसकी लाइन जो है यहाँ से खींची जाएगी, ठीक है। तो ये जो है आपने यहाँ से भी इसकी लाइन को आप खींच देंगे। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, जिन जिन की ये लाइन थी उन इक्वेशंस को यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो ये जो पहली वाली थी ये किसकी थी, ये x plus two y equal to thirteen hundred इसकी लाइन है। और जो दूसरी वाली जो लाइन है वो x plus three y equal to thirteen hundred की लाइन है, ठीक है। ये इसका आंसर हो जाएगा।